नमस्कार DNX TV में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ नीलम। आज विश्व परिवार दिवस है। इसे हर साल 15 मई को मनाया जाता है। इसे परिवारों के बेहतर जीवन स्तर, सामाजिक प्रगति के लिए प्रोत्साहन जैसे उद्देश्यों को लेकर मनाया जाता है। हमेशा से ही परिवार का महत्व रहा है। वैश्विक स्तर पर देखें तो परिवार मानव सभ्यता की सबसे छोटी इकाई है और सबसे महत्वपूर्ण भी है।
परिवार के विकास को ध्यान में रखते हुए 9 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में विश्व परिवार दिवस मनाने का एक प्रस्ताव लाया गया था। इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में जनरल असेंबली में इस प्रस्ताव पर मुहर लगी और हर साल 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया गया। तब से विश्व परिवार दिवस मनाया जा रहा है। यह दिन परिवारों से संबंधित मुद्दों के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने और परिवारों को प्रभावित करने वाली सामाजिक आर्थिक विकास को बढ़ावा देने, आर्थिक विकास को बढ़ाने का अवसर प्रदान करता है। संयुक्त राष्ट्र का उद्देश्य दुनिया भर में परिवारों के बेहतर जीवन स्तर और सामाजिक प्रगति के लिए लोगों को प्रोत्साहित करना है। हमारा देश कृषि प्रधान देश है। यही वजह है कि यहाँ परिवारों की संरचना कृषि की आवश्यकताओं के अनुकूल की गई है। साथ ही भारत में परिवार के भीतर भारतीय संस्कृति इसकी रीढ़ की हड्डी है। यहाँ मर्यादा और आदर्श जीवन के महत्वपूर्ण अंश हैं। भारतीय परिवारों में कई ऐसी खूबियां हैं जो विश्व के किसी अन्य समाज में देखने को नहीं मिलती, जैसे गृहस्थ जीवन की पवित्रता, स्थायीपन, पिता पुत्र, भाई भाई, भाई बहन और पति पत्नी के स्थायी संबंधों का उदाहरण आपको विश्व में कहीं देखने को नहीं मिलेगा। हमारे देश में मनाए जाने वाले कई त्योहारों का आधार भी पारिवारिक संबंधों की हमेशा याद दिलाने वाला होता है। यही नहीं, हमारे ग्रंथों में संयुक्त परिवार और उसके आदर्श का व्यापक वर्णन देखा जा सकता है। अपने से बड़ों के पैर छूकर आशीर्वाद लेना भी हमारी संस्कृति का महत्वपूर्ण हिस्सा है, जिसे विश्व के किसी भी संस्कारित परिवार में देखने को नहीं मिलेगा। वर्तमान परिस्थिति में पूरा विश्व कोरोना covid19 के खिलाफ संघर्ष कर रहा है। इस संघर्ष में अब तक लाखों लोगों ने अपने प्राण गंवा दिए हैं। ऐसे में विश्व भर के लाखों परिवार की वेदनाएं सामने आई हैं। यदि भारत के संदर्भ में देखें तो विश्व के कई देशों में लॉकडाउन की स्थिति ने परिवार के सदस्यों को एक दूसरे के करीब ला दिया है। लोग अपने परिवार के साथ घरों में बंद हैं। भले ही कोरोना से विश्व परेशान है, लेकिन उसने परिवार के सदस्यों को अभूतपूर्व एक साथ ला दिया है।
इसके पहले ऐसा कभी नहीं हुआ है कि परिवार के सभी सदस्य एक साथ 50 दिनों से अधिक समय तक घर पर रहे हों। दूसरे नज़रिए से देखें तो Corona आपके परिवार का सदस्य नहीं है। उसने आपको अपने परिवार के साथ रहने का सुनहरा अवसर देने के साथ साथ यह भी बता दिया है कि मानव सभ्यता की सबसे छोटी इकाई को बचा कर रखना जरूरी है। इसके अलावा परिवार का मोह भी इस काल में देखने को मिल रहा है। जब हम देखते हैं कि किस तरह से भीड़ अपने परिवार, समाज और गांव में वापस जाने के लिए लालायित हैं। इसके लिए कठिन संघर्ष भी देखा जा सकता है। Corona को हम सभी कोसते जरूर हैं क्योंकि उसने आपकी अनियंत्रित आज़ादी छीन ली है, लेकिन कभी-कभी कोई अच्छा काम किसी बुरे के हाथ होना लिखा होता है, जिसे कोई नहीं रोक सकता। Bureau report, DNX TV, Raipur.